पहले भी किसी व्यक्ति ने इस तरह की हरकत की थी दीवार गिराने की, उसको भी बाद में अपने गांव जाना पड़ा था। तो जिसने भी पत्थर गिराया वो सोच समझ के आगे से ध्यान रख के इस तरह की हरकत करे।
रातों रात इस पत्थर को तोड़ दिया गया और ये पत्थर नहीं तोड़ा गया, ये यहाँ के आसपास के जो बच्चे हैं उनके सपनों को तोड़ा गया है, जनादेश को तोड़ा गया है और एक नेता ने जो सपने देखे थे अपने क्षेत्र की जनता के लिए, उन सपनों को तोड़ा गया है। ये
दुखद है अगर ऐसा हुआ है तो जिसका जो काम है उसका क्रेडिट उसको मिलना चाहिए। अगर ऐसा है तो मैं डिपार्टमेंट से बात करूंगा, जिसका पत्थर लगा था उसको लगवाने की बात करेंगे हम।
आप शिलापट तो तोड़ सकते हैं, आप पत्थर तो तोड़ सकते हैं, आप पार्क का नुकसान तो कर सकते हैं, लेकिन लोगों के दिलों से मुझे निकाल नहीं सकते।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण। दिल्ली के indraprastha पार्क में हम लोग मौजूद हैं और जिस जगह पर ये पार्क बना हुआ है यहाँ कभी कूड़े के अंबार हुआ करते थे, लोग अपनी भैंसें बांधा करते थे। लेकिन पूर्व पार्षद और दिल्ली के, अ, एसडीएमसी के पूर्व मेयर मुकेश सूर्यान के प्रयासों से एक शानदार पार्क यहाँ पर तैयार किया गया। पार्क देखिए, लेकिन चुनाव दोबारा हुए। चुनाव होने के बाद एमसीडी में पार्षद कोई और आ गया, विधायक कोई और है, लेकिन जिसने ये पार्क बनवाया था, जिसके हाथों उद्घाटन किया गया था, उसका एक पत्थर लगा हुआ था ताकि लोगों को वर्षों तक, युगों युगों तक पता रहे कि इस शानदार पार्क का निर्माण किसने किया है। लेकिन इस पत्थर को तोड़ दिया गया, रातों रात इस पत्थर को तोड़ दिया गया और ये पत्थर नहीं तोड़ा गया, ये यहाँ के आसपास के जो बच्चे हैं उनके सपनों को तोड़ा गया है, जनादेश को तोड़ा गया है और एक नेता ने जो सपने देखे थे अपने क्षेत्र की जनता के लिए, उन सपनों को तोड़ा गया है। ये पत्थर रातों रात तोड़ दिया गया। क्या इसके पीछे साजिश है? किसने ये काम किया है? हालांकि इसकी जांच होनी चाहिए, लेकिन ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या इस पार्क के इतिहास को मिटाने की कोशिश की जा रही है? क्या कुछ इसके पीछे साजिश चल रही है? इस पर विनय मिश्रा ने क्या कुछ कहा है, ज़रा सुनिए। जिस पार्क में हम लोग मौजूद हैं, यहाँ, अ, जो एक पत्थर लगा था जिस पर लिखा था किसने पार्क बनवाया, किसने उद्घाटन किया, वो पत्थर किसी ने गिरा दिया, तो उस पर आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, बहुत दुखद है अगर ऐसा हुआ है तो जिसका जो काम है उसका क्रेडिट उसको मिलना चाहिए। अगर ऐसा है तो मैं डिपार्टमेंट से बात करूंगा, जिसका पत्थर लगा था उसको लगवाने की बात करेंगे हम। हमारा पूर्वांचल के लोग राजनीति नहीं करते, हम सिर्फ अपना पूजा यहाँ करने आए हैं। हाँ, अगर उस नाम पे कोई राजनीति कर रहा है तो छठ माँ से प्रार्थना करता हूँ उसको सद्बुद्धि दे। जहाँ तक अगर कोई ऐसा पत्थर या कोई ऐसा शिलापट अगर लग रहा है कोई टूट गया, उसको मैं डिपार्टमेंट से कह के उसको तुरंत जुड़वाने का काम करूँगा। और क्रेडिट, ये तो कृष्ण भगवान ने भगवत कथा में भी कहा है कि कभी क्रेडिट के पीछे नहीं भागना चाहिए, अपना कर्म करना चाहिए। हम अपना कर्म कर रहे हैं, जिसको क्रेडिट लेना है वो उसकी मर्जी है।
जिस जगह पर ये पार्क बना हुआ है, यहाँ कभी नशेड़ियों के अड्डे हुआ करते थे, कूड़े के अंबार हुआ करते थे, लोग अपनी गाय भैंस पाला करते थे, लोगों ने कब्जा किए हुए थे। लेकिन इन सभी चीज़ों से इस पार्क, इस जगह को छुटाया गया और ये शानदार अद्भुत पार्क यहाँ बनाया गया। और <clears throat> इस जो पत्थर है इसको तोड़ने के बाद मुकेश सूर्यान क्या कह रहे हैं, अब ज़रा सुनिए।
देखिए प्रवीण जी, ये बहुत ही शर्मनाक और निंदनीय। ये पत्थर नहीं तोड़ा है, ये शिलापट नहीं तोड़ा है, ये द्वारका विधानसभा के जो एक लाख पचानवे हज़ार वोटर्स हैं उनको आघात पहुंचाया है। उसमें लाखों बहनें भी हैं, भाई भी हैं, पुरुष भी हैं। मैं पत्थर तोड़ने वाले से ये कहना चाहता हूँ कि आप वाकई में ही कायर हैं और आप बुज़दिल भी हैं। आप शिलापट तो तोड़ सकते हैं, आप पत्थर तो तोड़ सकते हैं, आप पार्क का नुकसान तो कर सकते हैं, लेकिन लोगों के दिलों से मुझे निकाल नहीं सकते। ये पत्थर तोड़ने की राजनीति, होर्डिंग फाड़ने की राजनीति, ये गंदी राजनीति है। हम विकास की और विश्वास की राजनीति करते हैं। और मैं जनता से कहना चाहता हूँ कि कोई पत्थर तोड़े, कोई शिलापट तोड़े, किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। मुकेश सूर्यान आपके साथ था, आपके साथ है, आपके साथ रहेगा। पार्क बना है, पार्क बना रहेगा, पार्क के पार्क आपके लिए समर्पित रहेगा। और जितने भी हमने विकास कार्य किए हैं वो सारे पत्थर तोड़े। लेकिन मैं उनसे फिर कहना चाहता हूँ कि जनता के दिलों पर हमने अपने कार्यों की छाप छोड़ करके उनके दिलों में राज कर रहे हैं और जनता के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। गीता में कहा गया है, गीता ने भी, गीता में भी है कि जिसने काम किया उसको सरे मिलेगा और जिसने काम किया है उसको कोई मिटा नहीं सकता। तो ये हमने काम किया, हमें कोई मिटा थोड़ी सकता है। और मैं उसको एक वार्निंग भी देना चाहता हूँ, सचेत भी करना चाहता हूँ। पहले भी किसी व्यक्ति ने इस तरह की हरकत की थी दीवार गिराने की, उसको भी बाद में अपने गांव जाना पड़ा था। तो जिसने भी पत्थर गिराया वो सोच समझ के आगे से ध्यान रख के इस तरह की हरकत करे, नहीं तो इस पुलिस तो अपनी कार्रवाई करेगी, डिपार्टमेंट भी अपनी कार्रवाई कर रहा है, लेकिन हम जनता के माध्यम से भी कार्रवाई करेंगे।
तो डिपार्टमेंट से सर मांग करेंगे दोबारा से उसको बनाया जाए।
बिल्कुल, डिपार्टमेंट को हमने बोल दिया, डिपार्टमेंट ने उसके लिए तैयारी भी कर दी हैं। वो पत्थर उसमें माने हमारे ऑनरेबल हमारे देश के यशस्वी रक्षा मंत्री जी के करकमलों द्वारा इस पार्क का उद्घाटन किया गया था। उसमें हमारे क्षेत्रीय सांसद भी थे, हमारे लोकसभा के अपोजिशन के, विधानसभा के अपोजिशन के लिए रामवीर बिधूड़ी जी भी थे, प्रदेश अध्यक्ष भी थे। तो सबके, सभी का पत्थर है, सभी की गर्म में उपस्थिति में वो पार्क का उद्घाटन हुआ है। और कुछ ऐसे लोग हैं जो मतलब विकास नहीं चाहते तो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, बट इस तरह की हरकत आगे बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
तो आपको लगता है ये हरकत है किसी की, क्या ये कोई एक्सीडेंट नहीं हो सकता कि अपने आप गिर गया?
नहीं, एक्सीडेंट नहीं है, बहुत मजबूती से बहुत अच्छे से पत्थर लगा हुआ है। इतने सारे इस तरह की चीज़ें हुई हैं वहाँ पे, हमने इतना काम किया उसके बाद भी पत्थर नहीं गिरा है। वो वो रात में जानबूझ करके वो गिराया गया है, उस पर ज़बरदस्ती उसको तोड़ा गया है। और मानसिक तोड़ने से उसकी मानसिकता भी पता लगी है। वहाँ पे सीसीटीवी कैमरे भी लगे हैं, हमने उसकी भी रिकॉर्डिंग निकलवाने के लिए पुलिस को लिख दिया। पुलिस अपने माध्यम से उसकी रिकॉर्डिंग निकलवा के, और पुलिस ने भी आश्वासन दिया है कि तुरंत कार्रवाई की जाएगी और उस पर जो उसके कानून के हिसाब से उस पर एक्शन बनेगा उसके खिलाफ किया जाएगा।
कुछ वर्षों पहले खबर आई थी एक दूसरे पार्क में भी जो है एक पत्थर तोड़ दिया गया, तो आपके पत्थरों के पीछे भी पड़े हैं सर लोग?
देखिए, पत्थरों के पीछे पड़ने से कुछ नहीं होता।
मैं कहता हूँ आप मेरे से प्रेरित होकर मेरे से प्रेरणा लीजिए और ऐसे ही द्वारका विधानसभा में भी जहाँ भी आपको जो मौका मिलता है इस तरह के विकास कार्य करिए, स्कूल बनवाइए, पार्क बनवाइए, जिम लगवाइए, योगा सेंटर बनवाइए, डिस्पेंसरी बनवाइए, सड़कें बनवाइए। पत्थर तोड़ने से, लोगों के दिलों को तोड़ने से क्या होगा? लोगों के दिलों पर राज करने की नीति अपनाइए, उस नीति से ही आपका भला होगा।
राजनीतिक साजिश लगती है सर आपको?
बिल्कुल डेफिनेटली ये राजनीतिक साजिश है। कुछ लोगों को बर्दाश्त नहीं हो पा रहा। द्वारका विधानसभा के लोग अच्छे सुंदर पार्क का यूज कर रहे हैं, अच्छे योगा सेंटर का यूज कर रहे हैं, अच्छी डिस्पेंसरी का यूज कर रहे हैं, अच्छी सड़कों का यूज कर रहे हैं। तो कुछ लोग जो राजनीति, छोटी राजनीति करते हैं, मैं इसको कहूँगा जो ओछी राजनीति करते हैं, वो इस तरह की हरकतें करते हैं, क्योंकि वो जनता को के ना तो दिल में आ पा रहे हैं, ना दिलों पर राज कर पा रहे हैं और ना ही उनको कोई माध्यम मिल पा रहा है।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।